नमस्कार। सबसे पहले आप सभी को वर्ष 2022 की शुभकामनाएं। कैसा रहने वाला होगा यह नया वर्ष career, finance, स्वास्थ्य और पारिवारिक दृष्टि से vrishchik rashi के जातकों के लिए, यह हम इस वीडियो में जानेंगे। ग्रह गोचर का क्या प्रभाव होगा, यह राशिफल आपकी चंद्र राशि और नामाक्षर पर आधारित है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं vrishchik rashi के जातकों के स्वभाव के बारे में। ये अपने बोले हुए वचन को दृढ़ता से पालन करते हैं, थोड़े घमंडी और महत्वाकांक्षी भी होते हैं, धार्मिक विचार रखते हैं और हर कार्य को कुशलतापूर्वक करते हैं। अन्य लोगों के स्वभाव, शक्तियों और कमजोरियों को तीव्रता से समझने का गुण इनके पास होता है। मित्र बनाने के शौकीन और अपनी प्रशंसा पाने के अभिलाषी भी ऐसे लोग होते हैं। अब बात करें career की दृष्टि से कैसा रहेगा वर्ष 2022, तो दोस्तों इस वर्ष आपको पहले से अधिक मेहनत करने की आवश्यकता होगी। अपनी एकाग्रता, प्रयास और कड़ी मेहनत के दम पर आप इस वर्ष career में सफलता प्राप्त करेंगे। अप्रैल के बाद जब बृहस्पति पांचवें भाव में गोचर करेंगे तब आपकी स्थिति में कुछ सुधार देखने को मिल सकता है और साथ ही आपको अपने शत्रुओं के कारण काम में कुछ समस्याएं भी आ सकती हैं, इसलिए आपको कड़ी मेहनत करना जारी रखने की आवश्यकता पड़ेगी और साथ ही सतर्क रहने की भी आपको सलाह दी जाती है। अब बात करें आर्थिक स्थिति की, तो वर्ष पर्यंत खूब मेहनत करने से अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी। वे लोग जो किसी बिजनेस में हैं या उनके खुद का व्यवसाय है, उनके लिए उतार चढ़ाव से भरा यह समय रहेगा। अप्रैल से सितंबर के बीच प्रॉपर्टी खरीदने में आपको सफलता प्राप्त होगी। आपके लिए आय के नए स्रोत खुल सकते हैं और इस वर्ष संपत्ति खरीदने की संभावना पहले के मुकाबले थोड़ी कम है। हालांकि पिछले छमाही के दौरान किसी बड़े निवेश से आपको थोड़ा बचना चाहिए। यह अवधि आपको बृहस्पति की स्थिति के कारण धन प्राप्त करने में मदद करेगी आगामी अप्रैल के बाद, और किसी शुभ घटना के कारण परिवार में कुछ खर्च होने की भी संभावना बन रही है। हम बात करें पारिवारिक दृष्टि से, तो vrishchik rashi को कुछ चुनौतियां इस वर्ष पारिवारिक जीवन में गुजारनी पड़ सकती हैं, क्योंकि ग्रहों की दृष्टि आपके पारिवारिक जीवन को सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाली है। माता-पिता के स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां आपको तनाव दे सकती हैं। विशेष रूप से जनवरी से लेकर फरवरी तक पिता की सेहत में गिरावट आ सकती है। अब बात करें आपके स्वास्थ्य की दृष्टि से कैसा रहेगा यह वर्ष, तो यह वर्ष आपके लिए मिश्रित परिणाम देगा। तो बार-बार आपकी परीक्षा लेंगे, कुछ शारीरिक कष्ट दे सकते हैं, इसलिए खान-पान पर विशेष ध्यान रखने, विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। अब बात करें कुछ सामान्य उपायों की जो सभी vrishchik rashi के जातकों को करना चाहिए। वर्ष की शुरुआत से ही आप हनुमान जी के पूजन, दर्शन और साधना करने का आप नियम बना लीजिए। मंगलवार को हनुमान चालीसा का पाठ वर्ष भर करना है। रोजगार रोजाना आपको घर से निकलते समय मस्तिष्क पर शुद्ध केसर अथवा हल्दी का तिलक लगाएं, इससे आपके जीवन में सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा।